हあーlo दोस्तों बिहार समाचार में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज के इस वीडियो में बिहार के तमाम बाड़ी खबरे जो आपके लिए जरूरी है उसे देखेंगे तो फटफट से आप सभी इस वीडियो को एक प्यारा लाई जरूर कर दे और आप बिहार के किस जिले मे रहते हैं सात हैं हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं सात है आपके में अगर कोई भी सवाल हो तो आप आम नीचे क्उमेंट करके जरूर पूछें बाडिकर में दिखे राजवेंदर सिंह भटी बने बिहार के नए डी upgrading इस सरकार ने जारी की अधिस उचना जिया देखे बिहार में पुलिस महकमे से जोड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है 1990 बेच के IPS अधिकारी राजवेंदर सिंग भटी को बिहार का नया DGP बनाया गिया है सरकार ने इसकी जोड़ी अधिस उचना भी जारी कर दी है साथ ही आपको बता दे कि 1990 बेच के IPS अधिकारी राजवेंदर सिंग भटी इससे पले सीमा सुरक्षबल के DGP थे वर्तमान DGP एसके सिंगल 19 दिसमर को रिटायर होने वाले हैं अब बिहार के DGP की जिमेदारी राजवेंदर सिंग भटी को सपी गई है आपकी जानकारी के बता दे कि बिहार के बाहुबाली नेता रहे सहाबो दिन को गिरबतार करने के लिए जो विसिस गुप्त योजना बनी थी उसमें आरेस भटी नहीं अंजाम दिया था साल 2005 में विविदानसवा चुनाओ के वक्त विसिस तोर पर उन्हें केंद्रे परतिन्यूक्तिक से वापस बिहार लाया गया था उसके बाद उन्हें सिवान में डियाजी के रूप में पदवार सुपा गया था आरेकर में दिखे सुपे में 1 अप्रेल से शुरु होगी जाती के जनगन्न बाहर रहने वालों को भी देनी होगी जानकारी या दिखे बिहार में नेतिस सरकार द्वारा जाती अधारेत गन्ना को लेकर सभी तरक के तयारी सुरू कर दी गई है अब राज में जल्दी जाती की जनगना शुरू कर दी जाएगी बिहार सरकार की तरब से पहले चरण की तितिकी गोसना के साथी आप दूसरी चरण के लिए भी तारिक की निधारित कर लिया गिया है दरसल सुबे में जाती अधारित जनगना का दूसरा चरन एक अप्रेल से 30 अप्रेल तक होगा इसमें अपने काम के सिलसले में राज से बाहर रहने वाले यानि दूसर राज या विदेश में रहने वाले लोगों को भी गनना होगी उनकी सुची में उनके राज का नाम दर्ज इसके अलावा आपके जानकारे के लिए बदा दे कि दूसरे चरन से पूरो पहले चरन में 7 से 21 जनुवरी के बीच मकान के नम्मरिंग के साथ घर के मोख्यावा सदैसो का नाम दर्च किया जाएगा इसे पोटल पर अपलोड किया जाएगा ताकि दूसरे चरन में होने वाली गरना के दोरान तैयार सुषी के साथ मिलान करने में परिसानी ना हो साथ दिखी पहली चरन में गरना करमें परते घर में रहने वाले लोगों के घर कच्चा या पक्का किसिती जमिन किसिती वार्स कामदनी घर के सदैसो कि सेक्षनी किसिती रोजगार है तो सरकारी या प्रिवेट प्लिटेकनिक के डिप्लोमा अभियांतरन पाइड करम का कॉरिकुलम का विट को माधारित बनाया जाएगा इन इस अंसानों में पढ़ाय जाने वाले 29 डिप्लोमा अभियांतरन पाइड करम में से 18 का नया सिलेबस एन आई टी आर भुपाल तयार कर चुका है इनके लिए बिहार काउंसलिंग और साइन्स और टेकनोलोजी में पाच दिनों की ट्रेनिंग वा करिसला हुई है बाड़ी करमे देके बिहार में पहाडों से पहुचे पच्छवा होओने गिराया रात का बारा बड़ी टर्ण से परिसान दिखे लोग जा देखे पहाडों में होरे बर्ब बारे के चलते बिहार के तापमान में तेजे से कमे आरे या रात के सर्द होने के साथ राहगीर और रिक्सा चालोकों वह सड़कों पर रहने वाले लोगों की मुस्किले बढ़ती गई है। पहाडों में बर्ब बारे भी हो रही है इससे पहाडों में नामी के अधिक्ता हो गई है। वाईदे के सुसील मोदी ने कहा कि जहरिली सराब से मारने वालों का आकड़ा सो के पार चला गिया है और सरकार मारने वालों को आकड़ा चिपा रही है। बीपे कर लोगों के मारे जाने पर प्रसासन लासू को जलवा रही है ताकि आकड़ों को छुपाया जा सके उन्होंने कहा कि लोगों को धमकाया जा रहा है। वाजिके सुसील मोदे ने कहा कि सरकार को सारन कार्ण के मेट तक के परेजनों को मौवजा देना ही होगा जब गोपाल गंज की पीड़ेतों को पैसा दिया गया तो सारन को क्यों नहीं दिया जाएगा नितिस सरकार हट छोड़े और 4-4 लाक रुपे के मौवजा का प्राव पार आएगी टीम डीजीपी मुझ के सरचीव को पहले ही भेजाता नोटिस जहा देखे सारन में पिछले चार दिनों में 72 लोगों की जहरेली सराब से मौत हो गई है वाज़े के जानकारी मिली है कि राष्ट्य माना अधिकार आयोग ने संगा लेते वे जहरेली सराब से मौके पर जाच के लिए टीम बिहार भेजने का फैसला किया है आयोग ने ट्विट करके कहा कि अपने एक सदस्ट के अधिकस्ता में अपनी स्वाई की जाच टीम बनाई गई है यहां टेम बिहार के आने जिलों में मौके पर जाकर जाच करेगी बतादी के हादसे के चोते दिन भी अस्पताल और घटना वाली गाओं में अपरा तपरी के माहल रहा वाई देखे के जहरेली सराब कान में मौत के बाद दूसरी कारवाई देखिनों के मिली है इसू पूर्थ हाना अध्याच संजेकुमार राम चोकिदार और दमदार को पुलिस दिख्चक ने निलम वाई देखे कोलकता से लोटने के बाद बोले तेजस्वी वीजे सिना एक नहीं दस मुकदमा करी जा देखे केंडरे ग्रह मंत्रे आमिस्ता के नेतोत में कोलकता में पूर्व चेत्रे सुरक्चा परिशत की बैठक वी जिसमें पशिम मंगाल के मुईख मंतरी ममत बनर जे जारकंड के सियम हमन सरेन, बिहार के उपो मंग्मंतरी तेजस्वी आदव, ओडिसा के मंतरी प्रदीब कुमार समयते तुसार करांती बहराज सामिल होने के बाद बिहार के डिपटी सियम तेजस्वी आदव कल पटना लोटे पाटना एरपोर्ट पर मीडिया से बाचित करते वे तेजसी व्यादव ने कहा कि पूरवी छेत्रे सुरक्षा परिसत के बेठग में बिहार के एजेंडों को रखा गिया है जारकन प्यांसन मामला फरक का बराज सहीद कई मामलू को इस बेठग में रखा गिया है जोरान एक नहीं बल की दस मुकदमा करे गौर तुलबे की बिहार में सराब बंदे के बावजो दसारन बेगुसराई और सीवान में जहरेली सराब पिनी से कई लोगों की मौत हो चुकी है जहरेली सराब से मौत को लेकर सियासित भी जारी है इसी बीच 108 पेड़ी सराब बरामद हो पर कहा था कि मामले में जिस वेक्ति की सनलिपता पाई गई है वह जिर्योई पाड़े की इस्टिकर लगा कर अपने गाड़े पर घुमता है उन्होंने कहा कि जिस वेक्ति की गरपतार हुई है उससे उनका कोई समन नहीं है लेकिन उनकी परिवार के उपर इस सरका आरोप लगाया जा रहा है वाई देके सुसिल मोदे ने नितिस से सिपा और तेजस्वी को मुख्यमंत्री बनाने की कर दी मांग जादे के बिहार के छपरा में जहरेली सराब से मौद पर सियासत थमने का नाम नहीं ले रहा है इसी कड़े में बीजेपी ने ता सुसिल कुमार मोद ने मुख्यमंत्रे नितिस कुमार से बड़ी मांग कर दी है उन्होंने सियाम से सिपा देने की मांग की है और साथ ही तेजस्वी को मुख्यमंत्री बनाने को कहा है मौदे ने कहा कि अगर तेजस्वी मुख्यमंत्री बन जाएंगे तो उनके लिए सराब का करोबार रोखना आसान हो जाएगा सराम मापया कोई और नहीं बल की तेजस्वी की लोगी है नों नहीं अभी कहा कि सरकार मौत के आकड़ी शिपा रही है मारी खरमेदी के बिहार में 6-7 मार्च को होगी जी 20 की बैठक गया राजगेर और नालना में जुटेंगे जी 20 के डेलिगेट से तयारी सुरू जहां देखें जी ट्वेंटी के देश्टा इस बार भारत कर रहा है और इसी जी ट्वेंटी को लेकर भारत में 200 लगलग बैटक होगी इस बैटक में बिहार में भी बैटक आजित की जाएगी जी ट्वेंटी को लेकर बिहार सरकारते कर रही है बिहार के गया राजगिर और न दिया गिया है बाड़ेखर में देखे 5 जनवरी को मलिका अर्जुन खडगे बिहार में बहुंचेंगे बाका से भारत जोड़ो यात्रा को हरी जन्डी दिखाएंगे राष्ट्य अध्याइच दो माहिने तक चलेगे यात्रा जादेखे 5 जनवरी को कॉंग्रिस के राष्ट् जुनों को मावजा मिले इसके लिए मुख मंतरे नितियस को माज से बात करेंगे दरसल बिहार प्रदेश कॉंग्रेस कमेटे की द्वारा प्रदेश कॉंग्रेस कारले सदाकर अस्रम में हाथ से हाथ जोड़ा अभ्यान की सिरुवात को लेकर आहम बैठक का अईजन किया गय दरसल राज के अंदर स्वास्त बिभाग में अगले च्छो महने में बड़े मातरा में बहाली निकलने जा रही है इस बिभाग में आगा में च्छे महने के अंदर सत्तर हजार कर्मी बहाल होंगे जिसमें से 35,000 A.N.M. की होगी बहाली वहाई देखे इस बात के जानकारी ख कहा कि मिख मंदरे डिजिटल स्वास्त योजना का काम पाले चरण में पटना गोपाल गंज सिवान और नालंदा जिला में हुआ है वहाई दूसरे और तिसरे चरण में बाकी के बचे भी एक जिलों में काम किया जाएगा इसके साथ उन्होंने बताई कि बिहार देश में प खरीज को लेकर राज सरकार ने अंचलो की जिम्मेबारे तई कर दी है अब कोई दाखिल खरीज का आवेदार बगेर कारण बताय रद नहीं होगा अंचल दिकारियों को हर हाल में आवेदान रद करने का कारण इस पश्ट बताना होगा आनन फानन में कोई आवेदान आने नहीं होगा राजस वो एवं मोमि सुधार विवाग ने इस समन में अभी जन्चलो को नेदेश जारी कर दिया है दारसल इस समय दाखिल खारिज को लेकर राजस सरकार बेहत गंभीर है बड़ी संक्या में ऐसे मामले लगतार लम्मित हो रही है उनसके निस्पादन के रापतार बेहत देमी है यही नहीं इसके सुकिर्ट करने और असुकिर्ट करने का कोई भी कारण नहीं बताया जाता है जिसको देखते विए फैसला लिया गया है बारी करम देखे जैमें 2023 में 75 फीज़ी अंग की अनिवारता फिर से लागू एंडिये ने किये कई बदलाओ जिया देखे नेशनल टेस्टिंग एजनसी ने जैमें की परिछा में इस बार फिर से कई बदलाओ किये हैं एक बड़ी बदलाओ के ताहत इस बार 2020 से पहले बारवी में 75 फीज़ी अंग वाले नियम को फिर से लागू कर दिया गया है इस बार 2023 में इस फिर से लागू कर दिया गया है वाई देके इन संस्तानों में जोसा और जिसे भी काउंसलिंग के जर्ए नमांकर होंगे सेंडरल सेड अलोकेसण बूर्ड के जर्य निए इटी और सी एप ट्याइ संस्तानों के बीए बिटेक अर्क बीप्लानिंग कोर्स में दाके लिए All India पर बेश्ट होंगे लेकिन इसमें बार्वी में कम से कम 75 फिज़ी माक्स की भी सर्थ होगी वहीं सी वा एस्टी वर्ग के चात्रों के लिए 99 माक्स 65 फिज़ी रखी गए है इसके अलावा देकि अन्टिय ने इस बार पूरुस उमिद्वारों के लिए रजिस्टेशन फिज़ी साड़े 600 से बढ़ा कर 1000 रुप्य कर दी है जबकि महिलाव में द्वारों को 800 रुप्य का भूग करना होगा आड़े करमंदी के उन्वेसिटी में पढ़ाई और एक्जाम के लेट लतीफी होगी दो रेनितिस सरकार बनाएगी हाई लेवल एक्सपर्ट कमिटी जबकि बिहार के विस बिदाले में सेक्षनिक सत्र और एक्जाम में लेट लतीफी से परिसान श्टूडेंट को जल्दी रहत मिलने के उमीद राज के विभी नियुनिसर्टी में सेक्षनिक सत्र को नियमित करने के लिए नितिस सरकार हाई लेवल एक्सपर्ट कमिटी गठित करने जा रही है राज उचतर सिक्षा परिसत के अंतरगद बनने वाले या कमिटे सक्षने सत्र को नियमित करने को लेकर अपने रिपोर्ट देगी इसके बाद आगे की करवाई होगा या जयनकर इस उच्छा मंतरे चैंदर से करने कुलपाती कुल सक्षी वीतिय सलकारों की साथ बैठग में दी है वाई धे कि इससे पवले सिक्षा मंतरे ने विसे बिदाले में बिलम से चल रहे से और नाराज गे जाहर की है और सदार पर वेतन आदे के बुबतान होगा आज के लिए बस इतना ही इसी तरह बिहार के डेली नियूज देखने के लिए आप अमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें